नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मित्रों, साल 2022 का पहला सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल को लगने जा रहा है। यह सूर्य ग्रहण बहुत ही भयंकर रहने वाला है। ऐसे में गर्भवती महिलाओं को सावधानियां तो बरतनी ही होंगी ताकि उनके गर्भ में पल रहे शिशु पर कोई भी प्रभाव न पड़े। इसी के साथ आप लोगों को कौन सी सावधानी बरतनी होंगी, सूर्य ग्रहण का सही समय, सूतक काल कौन सा रहेगा और सूर्य ग्रहण के दौरान आप लोगों को कौन से मंत्रों का उच्चारण करना चाहिए, कौन से ऐसे आप कार्य कर सकते हैं जिनसे कि आप लोगों को जीवन में बेहतर सफलता मिल सकती है और सूर्य ग्रहण के प्रभाव से आप बच सकोगे। इसी के साथ आपको बताएंगे सूर्य ग्रहण का आप लोगों के जीवन में कौन-कौन सा प्रभाव पड़ेगा। यह सूर्य ग्रहण आप लोगों के राज्य में, आप लोगों के जिले में किस समय दिखाई देगा, इस सूर्य ग्रहण का सूतक काल और सही समय कौन सा रहेगा, इन सभी के बारे में आपको बताने वाले हैं। और मित्रों, यह साल का पहला सूर्य ग्रहण लगने वाला है जिनकी वजह से बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही खास रहने वाला है। मित्रों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सूर्य ग्रहण का प्रभाव दुनिया के सभी पर किसी न किसी प्रकार से पड़ता ही रहता है, चाहे वो मनुष्य हो या हो गर्भवती महिलाएं या कोई भी प्राकृतिक आपदाएं। इसका प्रभाव अच्छा और बुरा दोनों ही हो सकता है। ग्रहण के समय सूर्य से निकलने वाली किरणें हानिकारक होती हैं जो मनुष्य के जीवन को प्रभावित करती हैं और इन हानिकारक किरणों का प्रभाव सबसे अधिक गर्भवती महिलाओं और बच्चों पर पड़ता है। इसलिए इन लोगों को विशेष सावधानी बरतने की जरूरत रहती है। मित्रों, सूर्य ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को सबसे अधिक ख्याल रखने की आवश्यकता होती है, क्योंकि ऐसी मान्यता है कि ग्रहण के समय उन्हें घर से बाहर कदापि नहीं निकलना चाहिए, क्योंकि इस समय निकलने वाली हानिकारक किरणें उनके सेहत को नुकसान पहुंचा सकती हैं। मित्रों, सूर्य ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं को किसी भी नुकीली चीजों का प्रयोग करने से बचने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि ऐसी मान्यता है कि ऐसा करने पर उनके शिशु के अंदर विकृति आ सकती है। इस समय वह किसी भी प्रकार की सिलाई कढ़ाई का कोई भी कार्य न करें। सूर्य ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को सब्जी काटना, कपड़े की सिलाई करना और नुकीले या धारदार उपकरणों के काम करने से बचने का प्रयास करना चाहिए, जिससे बच्चों को शारीरिक दोष हो सकता है। मित्रों, जो गर्भवती महिलाएं हैं या जो आम मनुष्य हैं, उन सभी को सूर्य ग्रहण के दौरान कुछ विशेष कार्य को करने की जरूरत होती है, जिनसे कि सूर्य ग्रहण का कोई भी प्रभाव आपके या आपके दैनिक दिनचर्या पर बिल्कुल भी ना पड़े। वहीं आप लोगों को सूर्य ग्रहण का लाभ बेहतरीन मिल सके। तो मित्रों, सूर्य ग्रहण के कुप्रभाव से बचने के लिए गर्भवती महिलाओं को तुलसी का पत्ता जीभ पर रखकर हनुमान चालीसा और दुर्गा स्तुति का पाठ जरूर करना चाहिए। सूर्य ग्रहण के समाप्ति के बाद गर्भवती महिलाओं को स्नान जरूर करना चाहिए, नहीं तो उसके शिशु को त्वचा संबंधी रोग लग सकते हैं। इस दौरान गर्भवती महिलाओं को मानसिक जाप करनी चाहिए। इस समय आप लोगों को पूजा पाठ बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए और आप मन ही मन देवी देवताओं का स्मरण कर सकते हैं। और अगर आपके घर में मंदिर है तो आप मंदिर के कपाट को बंद कर दें। इस समय देवी देवताओं को बिल्कुल भी स्पर्श नहीं करना चाहिए, क्योंकि सूर्य ग्रहण बहुत ही ज्यादा बेहतरीन होता है। मित्रों, साल 2022 का पहला सूर्य ग्रहण यह प्रथम सूर्य ग्रहण होने से यह देश में आंशिक रूप से रहेगा, इस वजह से सूतक काल मान्य नहीं होगा। हालाँकि सूर्य ग्रहण के प्रभाव से बचने के लिए लोगों को सावधानी जरूर बरतनी चाहिए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सूर्य ग्रहण का दुष्प्रभाव विशेष रूप से गर्भवती महिलाओं को हो सकता है, इसलिए ग्रहण के समय कुछ विशेष परहेज करना चाहिए। ऐसा करने से महिला और उसके बच्चों का ग्रहण का प्रभाव नहीं पड़ता है। मित्रों, आप लोगों को बता दें कि आप लोगों को सूर्य ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं को भोजन नहीं करना चाहिए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार ग्रहण के दुष्प्रभाव से भोजन भी दूषित हो जाता है। इससे बचने के लिए उसमें गंगा जल और तुलसी का पत्ता जरूर डाल लें। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार गर्भवती महिलाओं को सूर्य ग्रहण के दौरान सूरी, सुई, कैंची, चाकू जैसी नुकीले और नोकदार और जितने भी ये जितने भी नुकीली चीजें हैं, इन वस्तुओं से दूर रहना चाहिए। इनका उपयोग करने से गर्भ में पल रहे बच्चे पर दुष्प्रभाव हो सकता है। वहीं जब तक सूर्य ग्रहण का प्रभाव हो उस समय से लेकर समापन होने तक गर्भवती महिलाओं को घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। ऐसा करने से ग्रहण के दुष्प्रभाव से बचना संभव हो सकता है। सूर्य ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को हनुमान चालीसा या दुर्गा चालीसा का पाठ जरूर करना चाहिए। माँ दुर्गा और हनुमान जी की कृपा से आप लोगों के जीवन में सभी संकटें और नकारात्मक शक्तियां दूर हो जाती हैं। गर्भवती महिलाओं को सूर्य ग्रहण को कभी भी भूल से भी नहीं देखना चाहिए, इससे उनकी सेहत पर बुरा असर पड़ने की आशंका रहती है। सूर्य ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं को अपने इष्ट देव का स्मरण करना चाहिए, उनके मंत्रों का जाप करना चाहिए। सूर्य ग्रहण के समापन होने के बाद स्नान करके ही आप अच्छे वस्त्र पहन सकती हैं। मित्रों, साल 2022 का पहला सूर्य ग्रहण शनिवार के दिन, शनि अमावस्या के दिन पड़ रहा है, जिनकी वजह से इसका विशेष संयोग बन रहा है। 30 अप्रैल के दिन शनिवार को वैशाख अमावस्या है और शनिवार के दिन अमावस्या होने की वजह से यह शनि अमावस्या है यह शनिश्चरी अमावस्या है। इस दिन ही सूर्य ग्रहण लग रहा है। सूर्यदेव और शनिदेव पिता पुत्र हैं, लेकिन दोनों में मित्रवत भाव नहीं है। सूर्य ग्रहण शनि अमावस्या की देर रात बारह बजकर पंद्रह मिनट से लग रहा है, जो एक मई को प्रातः चार बजकर सात मिनट पर खत्म होने वाला है।